आज के इस वीडियो में Educational Psychology में हम बात करने वाले हैं टाइप्स ऑफ Learning की, अधिगम के प्रकार की। और इस वीडियो में हम जानेंगे कि लर्निंग के कौन-कौन से टाइप्स हैं, कौन-कौन से प्रकार हैं। तो हम वीडियो को शुरू करते हैं। तो अगर हम टाइप्स ऑफ Learning की बात करें, अधिगम के प्रकार की बात करें, तो कौन-कौन से इसके प्रकार हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं सिग्नल लर्निंग, सांकेतिक अधिगम। फिर हम बात करेंगे कंसेप्ट लर्निंग, संप्रत्य अधिगम। उसके बाद हम देखेंगे मोटर लर्निंग या क्रियात्मक अधिगम क्या होता है। फिर हम बात करेंगे वर्बल लर्निंग, शाब्दिक अधिगम। उसके बाद हम जानेंगे डिस्क्रिमिनेशन लर्निंग, विभेदीकरण अधिगम के बारे में। फिर हम बात करेंगे लर्निंग ऑफ प्रिंसिपल, सिद्धांत अधिगम के बारे में। फिर हम जानेंगे प्रॉब्लम सॉल्विंग लर्निंग, समस्या समाधान अधिगम। और लास्ट में हम जानेंगे एटीट्यूड लर्निंग, मनोवृत्ति अधिगम। तो ये सारे टाइप्स ऑफ लर्निंग है, अधिगम के प्रकार हैं। अब एक एक करके हम इनकी बात करते हैं, इनके बारे में जानते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें सिग्नल लर्निंग, सांकेतिक अधिगम, तो ये जरूरी नहीं है कि आप, अ, हम पढ़कर या कोई हमें बोलकर बताए तभी हम चीज़ों को सीखते हैं। हम संकेतों के द्वारा भी चीज़ों को सीखते हैं। एक अच्छा इसका उदाहरण, एग्जाम्पल, जैसे ट्रैफिक सिग्नल, ठीक है, तो वहां पर कोई हमें बोल नहीं रहा, बल्कि हम चीज़ों को देख रहे हैं। रेड लाइट है तो रुकना है, ग्रीन है तो चलना है, और ऑरेंज है तो एक तरह की वार्निंग है कि रुक जाओ। इसी तरह से अगर हम क्लास की बात करें तो क्लास में भी ये जरूरी नहीं कि टीचर हमेशा बोल कर ही इंस्ट्रक्शन बच्चों को देता है। कई बार टीचर बिल्कुल शांति से फिंगर अपने लिप्स पर रख के सामने इशारा करता है और बच्चे चुप हो जाते हैं। इसी तरीके से अगर हम देखते हैं जब बच्चा पैदा होता है तो उस टाइम तो उसको बोलना भी नहीं आता, धीरे-धीरे वो अपने पेरेंट्स के, मम्मी पापा के, घर में जो लोग हैं उनके इशारों को समझता है, और कई बार घर के लोग अगर बोले भी ना तब भी इशारों से उनके समझ जाता है। तो ये भी एक सीखने का तरीका है जिसको हम सांकेतिक अधिगम या सिग्नल लर्निंग भी कहते हैं। और इस तरह की साइन लर्निंग बहुत सारे बच्चे जो बोल नहीं सकते, ठीक है, जो, अ, देख नहीं सकते, वो भी इस तरह की जो लर्निंग है इसके इस तरह से, अ, लर्निंग करते हैं, ठीक है। So children also learn through signal, कि बच्चे संकेतों के माध्यम से भी सीखते हैं, अधिगम करते हैं। In the classroom teacher use sign language along with words to explain the subject और to maintain the discipline of the class. कि कक्षा में जो शिक्षक हैं वो भी इसी तरह से डिसिप्लिन मेंटेन करने के लिए, ठीक है, विषयों को समझाने के लिए बोलने के साथ साथ इस तरह के जो संकेत हैं, ठीक है, साइन है, वो भी बच्चों के मतलब बच्चों से उसके थ्रू बात करते हैं। अ, तो एक, अ, लर्निंग का तरीका कौन सा है, सिग्नल लर्निंग या सांकेतिक अधिगम। ओके, फिर हम बात करते हैं कंसेप्ट लर्निंग, संप्रत्य अधिगम। कंसेप्ट, कई बार आपने सुना होगा कंसेप्ट, आपको कंसेप्ट पता चला, कंसेप्ट क्लियर हो गया। तो कंसेप्ट या संप्रत्य एक ऐसी चीज़ है जहाँ पे कौन-कौन सी चीज़ें इसमें आती है, इसमें थिंकिंग आता है, रीजनिंग आता है, इंटेलिजेंस आता है, मतलब जहाँ पे माइंड का यूज हो रहा है, ठीक है। तो यह सीखने का वो रूप है जिसमें सोच, तर्क, बुद्धि आदि जैसी उच्च स्तरीय मानसिक प्रक्रियाओं की आवश्यकता होती है। It is the form of learning which requires higher order mental process like thinking, reasoning, intelligence etcetera. We learn different concept from childhood, कि बचपन से ही हम बहुत सारी चीजें, बहुत सारे कंसेप्ट हम सीखते हैं, ठीक है। This learning is very useful in recognising things, कि यह अधिगम चीजों को पहचानने में बहुत ही उपयोगी है। जैसे अगर बच्चों को कहोगे डॉगी, तो बच्चों को पता है कि डॉगी क्या है, एक ऐसा एनिमल है जो क्या करता है, जो बार्किंग करता है, भौ भौ की आवाज़ करता है, उसकी जो जो पूंछें होती हैं वो सर्कल होती है। तो बच्चा पहले डॉगी का नाम सुनता है, फिर डॉगी को बचपन में अलग अलग एनिमल्स को देखता है, कैट को देखता है, डॉगी को देखता है, काऊ को देखता है, लेकिन फिर धीरे धीरे बार बार डॉगी को देखकर वो पहचान जाता है कि अच्छा डॉगी ये है, ठीक है। इसी तरह से बच्चा अलग अलग बर्ड्स को देखता है, ठीक है, क्रो को देखता है, कबूतर को देखता है, स्पैरो को देखता है, लेकिन धीरे धीरे वो पता चल जाता है कि उसको चिड़िया किसे कहते हैं, स्पैरो किसे कहते हैं। तो इस तरह की लर्निंग क्या हुई, concept learning. Okay, for example when we see a cat and attach the term cat, we learn that the word cat refer to a particular animal. जैसे मैंने अभी आपको बताया कि अगर जब एक बिल्ली को देखते हैं तो बिल्ली शब्द जोड़ते हैं तो हम सीख जाते हैं कि बिल्ली इसे कहते हैं जो मियाऊं करती है, जो थोड़ी छोटी होती है, पेड़ पे भी चढ़ जाती है, दीवारों पे भी चढ़ जाती है, ठीक है, तो बिल्ली इसे कहते हैं। तो इस तरह से बचपन में चाहे हम कलर्स की बात करें, चाहे एनिमल्स की बात करें, बर्ड्स की बात करें, घर में जो सामान है उनकी बात करें, ठीक है, तो इस तरह से बच्चे एक कंसेप्ट लर्निंग होती है जहाँ पे बच्चे इस तरह पर्टिकुलर थिंग्स को सीखते हैं, ठीक है। तो इस तरह की जो लर्निंग है इनको हम क्या कहते हैं, इस तरह की लर्निंग को कंसेप्ट लर्निंग। ओके, फिर हम बात करते हैं मोटर लर्निंग, क्रियात्मक अधिगम। ओके, तो हमने सिग्नल लर्निंग भी सीख ली, कंसेप्ट लर्निंग भी पता चल गया, मोटर लर्निंग। तो बच्चे बहुत सारी चीज़ें जो है जब पैदा होते हैं, धीरे धीरे बड़े होते हैं, एक्टिविटी करते हैं, भागते हैं, दौड़ते हैं, खेलते हैं, तो इसके थ्रू भी, एक्टिविटी के थ्रू भी लर्निंग होती है, ठीक है। तो इस तरह की जो लर्निंग है ये क्या है, क्रियात्मक अधिगम, या इस तो इसको हम कहते हैं मोटर लर्निंग, जहाँ पे हमारी मसल्स यूज होती हैं, हमारी मांसपेशियां जहाँ पे उसका इस्तेमाल होता है। सो हमारे दैनिक जीवन में हमारी अधिकांश जो गतिविधियां हैं वो मोटर जो एक्टिविटीज है इससे संबंधित होती हैं।
द इंडिविजुअल और चाइल्ड की अगर हम बात करें, बच्चों की बात करें, has to learn them in order to maintain his regular life. For example walking, running, skating, driving, climbing, इस तरह की जो चीज़ें हम अपनी डेली लाइफ में करते हैं, तो बच्चा इस तरह की जो लर्निंग है, एक तरह की बच्चा डेली लाइफ में इस चीज़ों को सीखता है, मोटर लर्निंग, जहाँ पे उसकी मांसपेशियां, जहाँ पे उसकी मसल्स यूज होती हैं। All these activities in involve the muscular coordination की इन सभी गतिविधियों में मांसपेशियों का समन्वय शामिल है। तो अगर हम स्कूल की बात करें तो देखिए स्कूल में भी बच्चों को कंसेप्ट भी क्लियर करवाया जाता है, कंसेप्ट लर्निंग होती है, ठीक है, सिग्नल लर्निंग भी हमें देखने को मिलता है, मोटर लर्निंग भी है, करिकुलर एक्टिविटी है तो को करिकुलर एक्टिविटी है। तो ये सारी चीज़ें हमें स्कूल्स में भी मिलती हैं। और अगर इनफॉर्मल प्लेसेस, घर देखें, आस पड़ोस में देखें, तो बच्चे इस तरह की चीज़ें अपनी आसपास की इनफॉर्मल लर्निंग से भी चीज़ों को सीखते हैं। वर्बल लर्निंग, शाब्दिक अधिगम, एक नॉर्मल जो हम देखते हैं कि पेरेंट्स हैं बोलकर बच्चों को बताते हैं, बच्चे इस चीज़ों को सीखते हैं, टीचर्स हैं क्लासरूम में भी इन चीज़ों का इस्तेमाल होता है। So this type of learning involves the language we speak and the communication devices we use, कि इस प्रकार के शिक्षा में हमारे द्वारा बोली जाने वाली भाषा और हमारे द्वारा उपयोग की जाने वाली जैसे संचार उपकरण शामिल होते हैं। कौन-कौन से, जैसे मोबाइल फोन्स होते हैं, ठीक है, आ, हम ऑनलाइन क्लासेस होती है तो उसमें क्या होता है कि लैपटॉप है तो स्पीकर का यूज हो रहा है, माइक्रोफोन का यूज हो रहा है। Sign, picture, symbol, words, figure, sound etcetera are the tools used in such activities की इसमें इस तरह की जो चीज़ें हैं उसका यूज होता है वर्बल लर्निंग में, ठीक है। शाब्दिक अधिगम, जहाँ पे बोलकर आ, सामने वाला, आप टीचर बोल रहा है, बच्चा उसको लर्न कर रहा है, चीज़ों को सीख रहा है, पेरेंट्स बोल रहे हैं, ठीक है, इस तरह से जो लर्निंग है शाब्दिक लर्निंग, जहाँ पे लैंग्वेज का इस्तेमाल हो रहा है और कम्युनिकेशन डिवाइसेस का इस्तेमाल हो रहा है। We use words for communication, कि हम संचार के लिए शब्दों का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो वर्बल लर्निंग जहाँ पे वर्ड्स का यूज हो रहा है, और सिग्नल लर्निंग जहाँ पे किसका, साइन का, संकेत का इस्तेमाल हो रहा है, ओके। डिस्क्रिमिनेशन लर्निंग, विभेदीकरण अधिगम। तो डिस्क्रिमिनेशन लर्निंग क्या है, जो बच्चा छोटा है उसको आ, उसके लिए वाइट चीज दिखाओ तो वाइट दूध भी है, वाइट दही भी है, ठीक है, दोनों ही चीज वाइट है। तो धीरे धीरे बच्चे को सिखाया जाता है कि दूध किसे कहते हैं, दही किसे कहते हैं, दोनों में क्या अंतर है। इसी तरीके से जब छोटा बच्चा देखता है आसमान में उड़ता है, पंक्षियों को देखता है, बर्ड्स को देखता है, तो सभी को बर्ड्स कहता है, ठीक है। लेकिन धीरे धीरे उसको पता चल जाता है कि आ, आ, जो पिजन है, कबूतर है और जो कौवा है, दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है, दोनों की वॉइस के बीच में क्या डिफरेंस है।
तो धीरे धीरे ये चीज़ें बच्चा सीखता है। इसी तरीके से जब धीरे धीरे बड़ा होता है तो फिर सीखता है। जैसे एनिमल की बात करें कि जो लेपर्ड होता है, जो टाइगर होता है, दोनों में क्या डिफरेंस है? तो इस तरह की जो लर्निंग है, डिस्क्रिमिनेशन लर्निंग है। ट्रायंगल और अगर हम बात करें जैसे जिस फोर्थ एंगल जो है, ठीक है, तो दोनों में क्या डिफरेंस होता है? तो इस तरह की जो लर्निंग है, इसको हम क्या कहेंगे? डिस्क्रिमिनेशन लर्निंग या विभेदीकरण अधिगम। So learning to differentiate between different things and to respond appropriately to them is called discrimination learning कि विभिन्न चीज़ों के बीच में अंतर करना सीखना और इनके लिए उपयुक्त प्रतिक्रिया दिखाना विविधीकरण अधिगम कहलाता है। ठीक है, जैसे कई बार जो छोटे बच्चों को देखो तो ऑरेंज और रेड एक ही लगता है, लेकिन धीरे धीरे फिर सीख जाते हैं कि ऑरेंज किसे कहते हैं, रेड किसे कहते हैं। Okay, for example difference between tiger and cheetah, चीता या आप लेपर्ड कह सकते हैं, ठीक है, कि बाघ और चीता में क्या अंतर है। फिर आता है लर्निंग ऑफ प्रिंसिपल्स, नियम अधिगम। तो जब आप मैथ्स कर रहे होंगे तो मैथ्स में अलग अलग फॉर्मूलाज होंगे, ठीक है, कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करना है तो उन फॉर्मूलाज को यूज करना पड़ेगा, वहाँ पे वो जो प्रिंसिपल्स है उनको लगाना पड़ेगा। अगर आप ग्रामर सीख रहे हैं, नाउन सीख रहे हैं, संज्ञा सीख रहे हैं, तो वहाँ पे भी आपको पता होना चाहिए कि नाउन किसे कहते हैं, संज्ञा किसे कहते हैं, वर्ब क्या है, क्रिया क्या है। तो यहाँ पे किस तरह की जो लर्निंग होती है, यहाँ पे हम प्रिंसिपल्स को सीखते हैं, तभी हमारा चीज़ों को हम जानते हैं, तभी कंसेप्ट क्लियर होता है। चाहे मैथ्स की बात करें, चाहे लैंग्वेज की बात करें, चाहे साइंस की बात करें, यहाँ पे क्या चीज़ें ज़्यादातर हमें देखने को मिलती है, प्रिंसिपल। तो इस तरह की जो लर्निंग है, ये लर्निंग को हम क्या कहेंगे, लर्निंग ऑफ प्रिंसिपल्स, नियम अधिगम कहेंगे, जहाँ पे आप रूल्स को सीख रहे हैं, नियम को सीख रहे हैं। सो, व्यक्ति अपने कार्य को और इफेक्टिव, प्रभावी ढंग से प्रबंधित करने के लिए विज्ञान, गणित, व्याकरण आदि से संबंधित कुछ सिद्धांतों को सीखते हैं। Individual child learn certain principles related to science, mathematics, grammar, ठीक है, etcetera in order to manage their work effectively. These principles always show the relationship between two or more concept. के सिद्धांत हमेशा दो या उससे अधिक अवधारणाओं के बीच में संबंध दिखाते हैं। तो इस तरह की जो चीजें हैं, इस तरह का जो लर्निंग है, अधिगम है, तो उसे हम क्या कहेंगे, लर्निंग ऑफ प्रिंसिपल्स, नियम अधिगम, जहाँ पे हम रूल्स को सीख रहे हैं, नियम को सीख रहे हैं, प्रिंसिपल्स को सीखते हैं। ठीक है, example formula, laws, association, correlation, ये सारी चीजें इसके पार्ट्स हैं।
फिर प्रॉब्लम सॉल्विंग लर्निंग, समस्या समाधान अधिगम। तो अक्सर आप बच्चों को देखोगे घर में, स्कूल्स में बच्चे के सामने उनको अलग अलग प्रॉब्लम्स दी जाती है, चाहे मैथ्स की है, साइंस की है, सोशल साइंस की है, ठीक है। बच्चे खुद के एफर्ट से मिलकर उन प्रॉब्लम्स को धीरे धीरे सॉल्व करते हैं, ठीक है। वैसे प्रॉब्लम सॉल्विंग में आपको एक अच्छा माइंड चाहिए, एक अच्छा लॉजिक चाहिए, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें चाहिए होती हैं, लेकिन धीरे धीरे बच्चा प्रैक्टिस करता है और इस तरह की भी लर्निंग को सीखता है कि जो प्रॉब्लम आए तो उसको किस तरह से सॉल्व करना है। Okay, so this learning requires the use of cognitive abilities such thinking, reasoning, observation, imagination, generalization. ये सारी चीज़ें जरूरी है प्रॉब्लम सॉल्विंग लर्निंग, जो बच्चा धीरे धीरे टाइम के साथ, एक्सपीरियंस के साथ इन चीज़ों को सीखता है और एक टाइम बाद प्रॉब्लम सॉल्विंग लर्निंग भी उसकी हो जाती है कि प्रॉब्लम्स आए तो किस तरह से उसको सॉल्व करना है और आगे बढ़ना है। This is very useful to overcome difficult problems encountered by the student, कि विद्यार्थियों को होने वाली कठिन समस्याओं को दूर करने के लिए ये बहुत ही उपयोगी है। फिर हम बात करते हैं एटीट्यूड लर्निंग, मनोवृत्ति अधिगम, ठीक है। So attitude is a predisposition which determines and direct our behaviour, कि अभिवृत्ति एक ऐसी प्रवृत्ति है जो हमारे व्यवहार को निर्धारित और निर्देशित करती है। हम अपने बचपन से ही लोगों, वस्तुओं और हर उस चीज़ के बारे में अलग-अलग नजरिया विकसित कर लेते हैं जिन्हें हम जानते हैं, ठीक है। कोई बच्चे को पूछो तो कोई कहेगा कि नहीं डॉगी अच्छा होता है, कोई कहेगा नहीं अच्छा होता, कोई कहेगा कैट अच्छा होता है, कोई नहीं होता, ठीक है। इस तरह से कोई कहेगा जिसका जैसा एक्सपीरियंस के टीचर्स बहुत अच्छे होते हैं, कोई कहेगा नहीं होता, कोई कहेगा डॉक्टर बहुत अच्छे होते हैं, कोई कहता है नहीं होता, कोई कहता है पुलिस वाले अच्छे होते हैं, कोई कहता है नहीं होता। तो सबका अपना एक्सपीरियंस है, उसका अपना क्या एक्सपीरियंस रहा है उस चीज़ तक, उस चीज़ के साथ, तो उसी हिसाब से उसका अपना एटीट्यूड है वो डेवलप होता है, उसकी क्या लर्निंग रही है, ठीक है। Our behaviour may be positive और नेगेटिव डिपेंडिंग अपॉन our attitudes, कि हमारे दृष्टिकोण के आधार पर ही हमारा व्यवहार सकारात्मक या नकारात्मक होता है। तो ये चीज़ें भी एक्सपीरियंस से आती हैं, ठीक है। तो आ, आ, इसलिए आ, इसका भी आ, लो, मतलब हम हमारा जो एक्सपीरियंस है, हम लोगों से मिलते हैं, बात करते हैं अलग-अलग सिचुएशन में, अलग-अलग जगहों पर लोगों के साथ हमारा क्या एक्सपीरियंस रहा है। बहुत सारे लोग हैं, हम उनको देखते हैं तो उन उनकी काफ़ी सारी चीज़ें हमें अच्छी लगती है, एक पॉजिटिविटी आती है, हमें लगता है कि नहीं हम इनके जैसा हमें भी बनना चाहिए, तो उस तरह की चीज़ें हम अपने अंदर लेते हैं, चीज़ों को सीखते हैं। तो हमारा जो भी एक्सपीरियंस होता है अलग-अलग सिचुएशन में, अलग-अलग प्लेसेस में, उस हिसाब से जो एटीट्यूड लर्निंग, जो हमारी मनोवृत्ति अधिगम है वो होता है। तो ये पॉजिटिव भी हो सकता है, ये नेगेटिव भी हो सकता है। वो ये डिपेंड करता है कि हमारा एक्सपीरियंस, हमारे कोलीग्स, ठीक है, हमारा चाहे स्कूल्स में है, कॉलेज में है, नेबरहुड किस तरह का है, उस हिसाब से हमारा अपना एटीट्यूड डेवलप होता है। Okay, तो आज के इस वीडियो में हमने लर्निंग के अलग-अलग टाइप्स जो हैं, अधिगम के अलग-अलग जो प्रकार हैं उसकी बात की। तो आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आप सबका बहुत-बहुत धन्यवाद।